Hello friends, welcome to my YouTube channel. दोस्तों, इस वीडियो के अंदर अभी हम लोग Indian Economy यानी भारतीय अर्थव्यवस्था के Top 40 क्वेश्चन देखने वाले हैं, जो कि आपके एग्जाम में पूछे जाने की संभावना सबसे अधिक है। तो आप इस वीडियो को बहुत ध्यान से लास्ट तक देखिए। चैनल पर नया तो चैनल को सब्सक्राइब करें, जो पास वाले घंटे का निशान है उसे भी ऑन कर दें, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए यहाँ पर हमारा पहला क्वेश्चन है, बोकारो स्टील प्लांट की स्थापना निम्नलिखित में से किस देश के सहयोग से किया गया था? तो देखिए बोकारो स्टील प्लांट की जो स्थापना किया गया था वो तीसरी पंचवर्षीय योजना के दौरान ये सोवियत संघ रूस के सहयोग से किया गया था, ठीक है। डी करेक्ट हो जाएगा। तीसरी पंचवर्षीय योजना का कार्यकाल कब से कब तक रहा था? तो देखिए तीसरी पंचवर्षीय योजना का जो कार्यकाल था ये उन्नीस सौ इकसठ से उन्नीस सौ छियासठ तक रहा था, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर टू है, मुद्रास्फीति को निम्नलिखित में से किसके द्वारा रोका जा सकता है? तो देखिए मुद्रास्फीति को ये प्रत्यक्ष कराधान में वृद्धि, बचत का बजट प्रत्यक्ष और सरकारी व्यय में कटौती, यानी इन तीनों के द्वारा जो है मुद्रास्फीति को रोका जा सकता है, ठीक है। डी करेक्ट हो जाएगा, इनमें सभी, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय कृषि एवं ग्रामीण विकास बैंक की स्थापना किस पंचवर्षीय योजना के दौरान किया गया था? तो देखिए राष्ट्रीय कृषि एवं ग्रामीण विकास बैंक की जो स्थापना किया गया था वो किया गया था छठे पंचवर्षीय योजना के दौरान, ठीक है। सी करेक्ट हो जाएगा। छठे पंचवर्षीय योजना का कार्यकाल कब से कब तक रहा था? तो देखिए छठे पंचवर्षीय योजना जो कार्यकाल था वो उन्नीस सौ अस्सी से उन्नीस सौ पचासी तक रहा था, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, भारतीय औद्योगिक पुनर्निर्माण बैंक की स्थापना किस वर्ष किया गया था? तो देखिए भारतीय औद्योगिक पुनर्निर्माण बैंक की जो स्थापना किया गया था वो किया गया था इक्कीस मार्च उन्नीस सौ पचासी को, ठीक है। बी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय कृषि एवं ग्रामीण विकास बैंक यानी नाबार्ड की स्थापना किस समिति के सिफारिश के आधार पर किया गया था? तो देखिए नाबार्ड की जो स्थापना किया गया था वो किया गया था शिवरामन समिति के आधार पर, ठीक है। बी करेक्ट हो जाएगा। नाबार्ड की स्थापना कब हुई थी? तो देखिए नाबार्ड की जो स्थापना हुई थी बारह जुलाई उन्नीस सौ बिरासी को जो है ये नाबार्ड की स्थापना हुई थी। इसका मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? तो इसका मुख्यालय मुंबई में स्थित है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, सार्वजनिक क्षेत्र के वाणिज्यिक बैंकों की सर्वाधिक शाखाएं किस राज्य में स्थित है? तो देखिए सार्वजनिक क्षेत्रों के वाणिज्यिक बैंकों की जो सबसे अधिक शाखाएं हैं ये स्थित है उत्तर प्रदेश राज्य में, ठीक है। ये करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, पंचवर्षीय योजना के इतिहास में भारत की सर्वाधिक असफल योजना किसे माना जाता है? तो देखिए पंचवर्षीय योजना के इतिहास में भारत के सर्वाधिक जो असफल योजना माना जाता है वो माना जाता है तृतीय पंचवर्षीय योजना को। ठीक है, बी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, भारत के लिए नियोजित अर्थव्यवस्था नामक पुस्तक के लेखक कौन है? तो देखिए भारत के लिए नियोजित अर्थव्यवस्था नामक पुस्तक जो है ये लिखा गया था एम विश्वरैया के द्वारा। किसके द्वारा लिखा गया था? एम विश्वरैया के द्वारा लिखा गया था। ठीक है, सी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, तृतीय पंचवर्षीय योजना का मुख्य उद्देश्य निम्नलिखित में से क्या था? तो देखिए जो तीसरी पंचवर्षीय योजना थी तो इसका जो मुख्य उद्देश्य था वो था आत्मपोषित और विकास। क्या था? आत्मपोषित और विकास जो था इसका मुख्य उद्देश्य था। ठीक है, ये करेक्ट हो जाएगा। तीसरी पंचवर्षीय योजना कार्यकाल कब से कब तक रहा था? तो देखिए तीसरी पंचवर्षीय योजना जो कार्यकाल था ये उन्नीस सौ इकसठ से उन्नीस सौ छियासठ तक रहा था। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, नियोजन एवं विकास विभाग का कार्यकारी सदस्य किसे नियुक्त किया गया था? तो देखिए नियोजन एवं विकास विभाग का जो कार्यकारी सदस्य नियुक्त किया गया था वो नियुक्त किया गया था अर्देशिर दलाल को। किसे नियुक्त किया गया था? अर्देशिर दलाल को नियुक्त किया गया था। ठीक है, डी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, द्वितीय पंचवर्षीय योजना का प्रारूप निम्नलिखित में से किसने तैयार किया था? तो देखिए जो दूसरी पंचवर्षीय योजना थी तो इसका प्रारूप जो है ये तैयार किया था पीसी महालनोबिस ने। ठीक है, सी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, वह भारतीय राज्य जिसका वित्तीय लेन देन भारतीय रिजर्व बैंक के माध्यम से नहीं होता है तो कौन सा राज्य है? तो देखिए ये है जम्मू कश्मीर राज्य जिसका वित्तीय लेन देन जो है ये भारतीय रिजर्व बैंक के माध्यम से नहीं होता है। ठीक है, ये करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस पंचवर्षीय योजना के दौरान आर्थिक समृद्धि दर लक्ष्य से अधिक थी? तो देखिए आर्थिक समृद्धि दर जो थी ये पांचवी और आठवीं जो पंचवर्षीय योजना थी ये लक्ष्य से अधिक थी। ठीक है, सी करेक्ट हो जाएगा। गरीबी हटाओ का नारा किस पंचवर्षीय योजना के दौरान दिया गया था? तो देखिए गरीबी हटाओ का जो नारा दिया गया था वो दिया गया था पांचवी पंचवर्षीय योजना के दौरान। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, भारतीय मुद्रा यानी इंडियन करेंसी के लिए प्रतीक चिन्ह जो किस तरह का होता है का डिजाइन किसने तैयार किया था? तो देखिए भारतीय मुद्रा के लिए प्रतीक चिन्ह का जो डिजाइन तैयार किया था उनका नाम था डी उदय कुमार। क्या नाम था? डी उदय कुमार था। ठीक है, सी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी पंचवर्षीय योजना अपनी अवधि पूरी होने के एक वर्ष पहले ही समाप्त घोषित कर दी गई थी? तो देखिए ये थी पांचवी पंचवर्षीय योजना जिसकी अवधि पूरी होने के एक वर्ष पहले ही समाप्त घोषित कर दिया गया था। ठीक है, सी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस पंचवर्षीय योजना के दौरान आपातकाल लगाया गया था, नए चुनाव हुए थे और जनता पार्टी चुनी गई थी? तो देखिए ये हुआ था पांचवी पंचवर्षीय योजना के दौरान। ठीक है, सी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस पंचवर्षीय योजना का मुख्य उद्देश्य आर्थिक आत्मनिर्भरता था? तो देखिए ये था चौथी पंचवर्षीय योजना जो मुख्य उद्देश्य था ये आर्थिक आत्मनिर्भरता था। ठीक है, डी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, केंद्र एवं राज्य के बीच वित्तीय विवादों के निपटारे हेतु मुख्य एजेंसी कौन सी है? तो देखिए केंद्र और राज्य के बीच वित्तीय विवादों के निपटारे हेतु जो मुख्य एजेंसी है वो है वित्त आयोग। ठीक है, वित्त आयोग के गठन का प्रावधान किस अनुच्छेद में किया गया है? तो देखिए वित्त आयोग के गठन का जो प्रावधान किया गया है वो भारतीय संविधान के अनुच्छेद 280 के अंतर्गत किया गया है। ठीक है, भारतीय विदेश व्यापार संस्थान निम्नलिखित में से कहाँ पर स्थित है? तो देखिए भारतीय विदेश व्यापार जो संस्थान है ये स्थित है नई दिल्ली में। कहाँ पर स्थित है? नई दिल्ली में स्थित है। ठीक है, ए करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, भारत के विदेशी व्यापार में व्यापार के दृष्टि से सर्वाधिक महत्वपूर्ण देश है कौन सा है? तो देखिए भारत के विदेशी व्यापार में व्यापार के दृष्टि से सर्वाधिक जो महत्वपूर्ण देश है वो है संयुक्त राज्य अमेरिका। ठीक है, सी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, बैंक दर वह दर है जिस पर, तो देखिए बैंक दर वह दर है जिस पर आरबीआई वाणिज्यिक बैंकों को उधार देता है। ठीक है, सी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, मानव विकास सूचकांक का जनक किसे माना जाता है? तो देखिए मानव विकास सूचकांक का जो जनक माना जाता है वो माना जाता है अबूब उल हक को। किसे माना जाता है? अबूब उल हक को माना जाता है। ठीक है, ये करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, भारतीय अर्थव्यवस्था का सकल घरेलू उत्पाद में कौन सा स्थान है? तो देखिए भारतीय अर्थव्यवस्था का सकल घरेलू उत्पाद में ये बारहवां स्थान है। ठीक है, डी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, शहरी क्षेत्र में कितने कैलोरी प्राप्त करने वाले व्यक्ति गरीबी रेखा के नीचे माने जाते हैं? तो देखिए शहरी क्षेत्र में ये इक्कीस सौ कैलोरी से कम प्राप्त करने वाले व्यक्ति जो है ये गरीबी रेखा से नीचे माने जाते हैं। ठीक है, ये करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा भारत क्षेत्र के घरेलू उत्पाद यानी जीडीपी को सर्वाधिक योगदान देता है? तो देखिए जीडीपी को जो सर्वाधिक योगदान देता है वो देता है तृतीय क्षेत्र, ठीक है, सी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किन देशों में मुद्रा प्राय हार्ड करेंसी होती है? तो देखिए मुद्रा प्राय हार्ड करेंसी ये होती है विकसित देशों में, ठीक है, ये करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, मुद्रास्फीति से बाजार में वस्तुएं कीमतों पर क्या प्रभाव पड़ता है? तो देखिए मुद्रास्फीति से बाजार में जो वस्तुएं होती हैं तो उसकी कीमतें जो है बढ़ जाती है, ठीक है, ये करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस अर्थशास्त्री ने विकासशील देशों के लिए रोलिंग प्लान की अवधारणा का सर्वप्रथम समर्थन किया था? तो देखिए रोलिंग प्लान की अवधारणा का सबसे पहले समर्थन ये किया था गुन्नार मिर्डल ने। किसने किया था? गुन्नार मिर्डल ने किया था, ठीक है, बी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, भारत में बिजली की प्रति व्यक्ति वार्षिक खपत कितनी होती है? तो देखिए भारत में बिजली की प्रति व्यक्ति जो वार्षिक खपत होती है वो होती है ग्यारह से इक्यासी किलोवाट, ठीक है, डी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, जिस मुद्रा में भुगतान करने पर लेनदार कानूनी तौर पर स्वीकार करने से इनकार नहीं कर सकता है उसे क्या कहा जाता है? तो देखिए उसे कहा जाता है विधिग्राह्य मुद्रा। क्या कहा जाता है? विधिग्राह्य मुद्रा कहा जाता है, ठीक है, ये करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय स्टॉक एक्सचेंज की स्थापना की संतुष्टि किस समिति के द्वारा की गई थी? तो देखिए राष्ट्रीय स्टॉक एक्सचेंज की स्थापना की संतुष्टि जो है ये की गई थी फेरवानी समिति के द्वारा, ठीक है, डी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसको वास्तविक मजदूरी का प्रमुख निर्धारक माना जाता है? तो देखिए वास्तविक मजदूरी का जो प्रमुख निर्धारक माना जाता है वो माना जाता है मुद्रा की क्रय शक्ति को, ठीक है, बी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, सहभागिता नोट निम्नलिखित में से किस एक से संबंधित है? तो देखिए जो सहभागिता नोट है ये संबंधित है विदेशी संस्थागत निवेश से, ठीक है, ये करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, भारत की सबसे बड़ी म्यूचुअल फंड संस्था निम्नलिखित में से कौन सी है? तो देखिए भारत की जो सबसे बड़ी म्यूचुअल फंड संस्था है वो है यूटीआई यानी भारतीय यूनिट ट्रस्ट जो है ये भारत की सबसे बड़ी म्यूचुअल फंड संस्था है, ठीक है, डी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, भारत में मुद्रास्फीति निम्नलिखित में से किसके द्वारा मापी जाती है? तो देखिए भारत में मुद्रास्फीति ये मापी जाती है थोक मूल्य सूचकांक के द्वारा, ठीक है, ये करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, भारतीय मुद्रा को पूर्ण परिवर्तनीय निम्नलिखित में से कब बनाया गया था? तो देखिए भारतीय मुद्रा को पूर्ण परिवर्तनीय ये बनाया गया था उन्नीस सौ तिरानवे चौरानवे के केंद्रीय बजट में, ठीक है, बी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, भारत का आर्थिक सर्वेक्षण प्रत्येक वर्ष सरकारी तौर पर प्रकाशित किया जाता है, तो किसके द्वारा किया जाता है? तो देखिए ये किया जाता है वित्त मंत्रालय के द्वारा, ठीक है, ये करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, रिजर्व बैंक के स्वर्ण भंडारों का मूल्यांकन स्वर्ण के किस मूल्य के आधार पर किया जाता है? तो देखिए रिजर्व बैंक के स्वर्ण भंडारों का जो मूल्यांकन किया जाता है ये किया जाता है स्वर्ण के अंतर्राष्ट्रीय मूल्य के आधार पर, ठीक है, डी करेक्ट हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर हमारा अगला क्वेश्चन है, भारत में पंचवर्षीय योजना का अनुमोदन करने वाले सर्वोच्च निकाय निम्नलिखित में से कौन सी है? तो देखिए यहाँ पर आपको चार ऑप्शन दिया गया है। ऑप्शन ए योजना आयोग, राष्ट्रीय विकास परिषद, वित्त मंत्रालय या फिर केंद्रीय मंत्रिमंडल। तो दोस्तों आप इसका आंसर जो है कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और आप इनमें से कितने क्वेश्चन सही कर पाएँ ये भी कमेंट्स में बताएं। और चैनल पर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, जो पास वाले घंटे का निशान है उसे भी ऑन कर दें, ठीक है। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching.